हलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब बढ़ियां मैं भी एकदम बढ़ियां मैं हूँ आपकी दोस्त हर्शेता और हाजिर हूँ आपके सामने एक बहुत ही दिल्चस्प वीडियो लेकर आज हम एक ऐसी इन्फरमेशन इस वीडियो के माध्यम से देने जा रहे हैं जिसका कही न कही और कभी न कभी आपकी रियल लाइफ से बहुत सादा ही तालुक रहा होगा याने आज हम एक ऐसे विशे पे बात करने जा रहे हैं और वह विशे है सपनों का मतलब और उनका फल वीडियो में हम आगे की और बढ़े उससे पहले मेरा उन सभी वियोर से तहे दिल से उसके लिए सब्सक्राइब करें हमारे इस चैनल को और बैल आइकन को तो सरूर प्रेस करें जैसे ही मैं नया वीडियो अपलोड करो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंद और जल से जल मिल सके हाँ तो हम बात कर रहे थे एक ऐसे विशे और एक ऐसे इंट्रेस्टिंग व हर सपनों का मतलब और उनका फल होता है सपने में कई बार हम ऐसी घटना देखते हैं जो हमारे भूतकाल से जुड़ी होई होती है या फिर वो देखते हैं जो आने वाले भविश्य में होने वाला है कई बार हम अपने जीवन में जैसी सोच रखते हैं जैसे माहौल में रहत वैसा ही रात को सपना भी देखते हैं ज्योति शास्र के अनुसार हर सपने का कोई न कोई मतलब और उनका अर्थ जरूर होता है सपनों में देखी गई हर चीज बस्तू इंसान घटना का कोई न कोई गहरा मतलब जरूर होता है घटना को समझ कर जितने अच्छे से हम उसके अर जानवर, भावनाय, मूड, रंग, जग, यहां तक की हर चीज का मतलब है। आज मैं आपको अपने चैनल दीपावली में सपनों की एक छोटी सी दिक्षनरी शेयर कर रही हूं। सपने में किसी जानवर का दिखना। जानवरों में अगर बात की जाए तो सबसे पहले मैं आती हूं बिल्ली के विशयर पर। अगर आपको सपने में बिल्ली दिखाई देती है तो उसका मतलब है किसी से आपकी लड़ाई हो सकती है। दूसरा, शेर, सपने में शेर का दिखाई देना, मतलब आपके रुके हुए कार्य पूर्य होने वाले हैं, मुकदमे में जीत मिलेगी, शेर शेरनी के जोड़ी को एक साथ देखने का मतलब है आपका शादी शुदा जीवन खुशाल रहेगा, उसी तरह अगर आपको सपने मे बच्चडा दिखाई देता है तो इसका मतलब है इसका दिखना शुबसंकेत है, इसका मतलब है आप आत्मनिर्बर हैं एवं आपको धनकी प्राप्ती होने वाली है, उट, सपने में उट का दिखना अच्छा नहीं माना जाता है चलते हुए उट का दिखना मतलब कोई शादिरिक समस्य रूत्पञा हो सकती है इसके अलावा खड़े हुए उट को देखना मतलब आपको किसी भी तरह की विपत्ति आ सकती है गाय अलग तरह की गाय दिखने के पीछे अलग-अलग रहस्य छुपे हुए हैं अगर सपने में सफीद गाय दिखाई दे तो आपको शक्कर वो चांदी के व्यापार में लाप मिलेगा उसी तरह अगर चित कबरी गाए दिखाई देती है तो इस पर ब्याज के व्यापार में लाप मिलेगा अगर सपने में आप गाय का दूर्थ निकालते हुए देखते हैं तो इसका मतलब है कि समपतिव व्यापार में लाप मिलेगा नाग, बहुत से लोगों को अपने सपने में साप नजर आते हैं वे से देखकर डर भी जाते हैं वो कुछ बुरा महसूस करने लगते हैं लेकिन ऐसा नहीं है साप या नाग का देखना शुब माना जाता है इसका मतलब है कि आपके जीवन में सभी तरह के सुक समरदी आने वाली है मचली मचली को लक्षमी का सूचक कहते हैं इसके दिखने का मतलब है कि आपको धन की प्राप्ती होने वाली है हाथी हाथी को अलग-अलग तरह से देखा जाता है जिस से अलग-अलग फायदे होते हैं खड़े हाती को देखने का मतलब है आपके किसी कार्या में अर्चन पैदा हो सकती है अगर सपने में आप अपने आपको हाती में सवारी गरते हुए देखते हैं तो मतलब आपके जीवन में सुक शांती समरद्धी की पढ़ोत्री होगी घोडे पर चड़ते हुए देखना इसका मतलब है आपको अपने कार्य में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा लोमडी आपके बहुत अच्छे दोस्त से आपको धोका मिलने वाला है और अंत में हम आते हैं नेवले पर नेवले का सपने में दिखाई देना मतलब किसी शत्रू का जो आपके मन में है वो जल्द ही दूर हो जाएगा हाँ तो अभी तक हमने बात करी सपनों में दिखने वाले जानवरों के विशय में अब हम बात कहते हैं सपने में किसी कीड़े को देखने का मतलब आखिर होता क्या है तो चलिए इसमें हम बात कहते हैं सबसे पहले चिपकली के विशय में आपको सपने में चिपकली किस तरह से दिखाई दे रही है इस बात पर उसका रहस्य चुपा हुआ है अगर छिपकली एक ही जगर पर बैठी हुई है तो मतलग कोई दुरखटना या हानी होने वाली है यदि छिपकली किसी कीड़े को खाते हुए दिखाई देती है तो घर में यह आसपास चोरी हो सकती है लेकिन अगर छिपकली डर कर भागते हुए नजर आए तो यह शुब संकेत हो सकता है मधुमक्खी यदि सपने में मधुमक्खी से भरा हुआ छट्ता दिखाई दे रहा है तो यह शुब होता है इससे आपके परिवार में एक जुटता बनी रहेगी भोरा सपने में इसका दिखना बहुत अशुब मानते हैं इसके दिखने का मतलब है कि आपको कोई अपना धोका देने वाला है साथ ही आपको किसी कश्टकारी यात्रा का सामना भी करना पड़ सकता है बंदर परिवार या मित्र से लड़ाई हो सकती है या किसी तरह का मन मुटाव होगा जुगनो आपकी जीवन में कठिम समय आने वाला है तिड्डे अगर आपको सपने में तिड्डे दिखाई देते हैं तो इसका मतलब है कि आपको व्यापार में हानी होगी सपनों में रिष्टेदारों का दिखना तो चलिए जानते हैं इस विषय में अगर आपको सपने में आपका अगर कोई बहुत ही खास दोस्त दिखाई दे रहा है तो वह दोस्त से आपका क्या रिलेशन होता है बताते हैं आपको सपने में दोस्तों का दिखाई देने का मतलब है कि आपके दोस्त के जीवन को आपकी सला की जरूरत है या आप चाहते हैं कि आपके दोस्त आपकी सुने सपने में आपको आपके दादा या दादी या फिर कहें नाना या नानी दिखाई देते हैं तो इसका क्या मतलब होता है इनका दिखाई देना मतलब बुद्धी, प्यार की निशानी है माता पिता, आपको अपने कारे शेत्र में सम्मान मिलने वाला है रिष्टेदार, सपने में किसी रिष्टेदार को अपने घर में आता हुआ देखने का मतलब है कि आपको नए अच्छे अवसर मिलने वाले हैं सपने में भाई का दिखना इसका मतलब है आपके नए मित्र बन सकते हैं सपने में अगर आप पती को बारे में सोचते हैं तो इसका मतलब है कि सपने में अपने पती को देखना एक अच्छा सूचक है इससे आपके रिष्टे और अधिक मजबूत होंगे एवं जीवन में बहुत से खुशियां दस्तक देंगी टीचर का सपने में दिखना अच्छा होता है इससे जीवन में बाधाय दूर होती है वज सफलता प्राप्त होती है सपने में किसी उत्सव का दिखना या हम ऐसा भी बोल सकते हैं कि सपने फल वैन विव फेस्टिवल अगर हम किसी सपने के बारे में सोच रहे हैं और सपनों में अगर हम किसी फेस्टिवल को सेलिब्रेट कर रहे हैं तो आपका इससे क्या लिंक हो सकता है यह भी चान लेते हैं पार्टी इसका मतलब है आप किसी बात के लिए बहुत खुश हैं या आप किसी पुरानी पार्टी को बहुत जाता याद कर रहे हैं डोली, सपने में डोली का दिखना अच्छा नहीं माना जाता है, इसके दिखने का मतलब है कि आप किसी तरह की परिशानी में पढ़ने वाले हैं बारात बारात भी शादी से जुड़ी होई होती है जिस तरह शादी का दिखना अशुब होता है उसी तरह सपने में बारात का दिखना भी अच्छा नहीं माना जाता है सपने में दिपावली उत्सव का आनंद लेने का मतलब आपके जीवन में खुशियां आने वाली है आपका जीवन हर्ष उल्लास से भरा हुआ रहेगा विदाई विदाई का दिखना शुब माना जाता है इसका मतलब है आपको आर्थिक रुप से लाब होगा कन्यादान सपने में कन्यादान का देखना अच्छा नहीं होता है ये संकेत है कि आपके जीवन में कोई दुरगटना या संकट आ सकता है कई बार ऐसा होता है कि दोस्तों हम सपने में पूरी चीज़ों को देख लेते हैं या हम ऐसा कहें कि सपने में किसी तरह की मरत्यू का दिख जाना अगर हमें कुछ ऐसा दिख जाता है तो हम काफी डर भी जाते हैं तो चलिए इससे जुड़ी चैचा करते हैं किसी मर चुके इंसान का दिखना कोई आपका अपना या रिष्टेदार जो मर चुका है जो कुछ परिशानी है वो खत्म होने वाली है एवं कुछ नई शुरूआत होने वाली है किसी मुर्दे का दिखना मतलब आपकी मन चाहिए इच्छा पूरी होने वाली है आत्महत्या ये इस बात का प्रतीक है कि जो आपके जीवन में असहनिय वो जरूरी बात नहीं है उसे बाहर निकाल दो भूत सपने में किसी भूत को देखना अशुब माना चाहता है इसका मतलब है भविश्य में आपको किसी तरह के भारी नुकसान का सामना करना पढ़ सकता है हत्या ये अशुब सूचक है इसका मतलब है कि आपको कहीं से دھोका मिलने वाला है अर्थी रोगियों को अगर ये दिखाई दे तो अच्छा माना जाता है इससे उनके जल्दी ठीक होने के आसार होते हैं शव ये अच्छा होता है इसका मतलब है आपका भाग्योदय होने वाला है मरे हो इंसान से बात करना इसका मतलब है कि आपके मन की इच्छा पू जलता दिया अंधेरे को रोशनी में बदल देता है ये हमेशा अच्छा संकेत होता है इसका मतलब है कि आपकी उम्रब बढ़ गई है धुआं सपने में धुआं का दिखना मतलब आपको व्यापार में हानी होने वाली है साथ ही ये रोग वो शत्रूओं की बढ़ोत्री की निशानी है पूजा करते हुए अगर आप अपने आपको पूजा पाट करते हुए देखते हो तो मतलब है कि आपकी समस्या जल्द ही समापत होने वाली है इसी तरह अगनी सपने में आप का दिखना अच्छा होता है इससे रुका हुआ धन वापस मिलने के संकेत है लेकिन अगर कोई सपने में किसी को आप से जलता हुआ देखे तो ये भुरा माना जाता है इससे व्यापार में हानी होना पक्की है प्रक्रती से संबंदित सपने ड्रीम मेनिंग, वेन वियू नेचर, नदी, इसका दिखना मतलब आपके सपने पूरे होने वाले हैं, बिजली गिरते हुए देखना, इसका मतलब है आप किसी भी संकट में फस सकते हैं, इंद्रधनुष, इसका मतलब है कि आपका स्वास्त अच्छा रहेगा, सपनों में बा बादल का देखना एक साधारन बात है, बादल के साथ अगर आप बारिश भी देखते हैं, तो यह अच्छा सूचक है, तारे, इसका देखना अच्छा होता है, इसका मतलब है कि आपके दिल की मनों कामना जल्द ही पूरी होने वाली है, सपने में पूरे तारा मंडल का दिखना तो बहुत ही अच्छा माना जाता है, सपनों में पाहड का दिखाई देना, इसका दिखना अच्छा होता है, आपके जीवन में आप उन्नती ही उन्नती पाएंगे, बर्फ इसका मतलब है आप जल्द ही अपने किसी प्रिये से मिलने वाले हैं, गार्डन इसका जब है आपको सुख की प्राप्ती होगी, जंद्रमा आने वाले समय में आपका सम्मान बढ़ाएगा, जर्ना आपके दुखों का अंत होने वाला है, दूप आपका प्रमोशन होने वाला है, कमल का फूल सभी रोगों से चुटकारा मिल जाएगा, कुवां समाज में सम्मान बढ़ेगा, शहद, आपकी जिन्दगी में अनुकूलता आएगी, कोयल, स्वास्त अच्छा रहेगा, तालाब, दुश्मन से हार का सामना होगा, सफेद फूल, सपने में सफेद फूल का दिखना मतलब किसी समस्या से चुटकारा मिलने वाला है, अगर आपको सपने में ला घास, मैदान में घास का दिखने का मतलब है कि धनकी प्राप्ती होगी, हाँ तो सपनों में हमने नेचर से जुड़ी बात करी, कि नेचर से जुड़ी अगर हमें चीज़े दिखाई देती हैं, तो उनका हमारे जीवन पे क्या प्रभाव हो सकता है, अब हम बात करते हैं, श इससे आपका रुकाधन आपको मिलने के संकेत मिलते हैं, कटे हुए अंग, इससे आपको जल्द ही संतान की प्राप्ती होगी, वो आपकी संतान के लिए लापकारी भी होगा, लेकिन अगर आप सपने में अपने ही कटे हुए अंग देखते हैं, तो यह अशुब है, इसका मतलब है कि आपको चिंता किसी तरह की परिशानी आने वाली है किसी भी तरह की इमारत का सपने में देखना स्वपनफल वैन व्यू बिल्डिंग इमारत बनते हुए देखना घर बनते हुए या इमारत बनते हुए देखना अच्छा होता है इससे भविश्य में आपको तरक्की मिलने वाली है उचाई, बहुत से लोग उचाई से डरते हैं उन्हें हमेशा ये डर बना रहता है कि कहीं वे उचाई से गिर न जाए इस डर को वे अपने सपने में भी देखते हैं ऐसा देखने का मतलब है कि जिन्दगी में कोई परिशानी आने वाली है सपने में किसी किले का दिखाई देना सपने में किलाए का दिखाई देना आपके फिजिकल बोडी को दर्शाता है या आपकी शमता वो विकास को दर्शाता है साथी कुशी की और इशारा है महल यह अच्छा सूचक है इसका मतलब है जातक के कर्ष्ट खत्म होने वाले हैं सपने में सपने में स्टेशन का दिखाई देने का मतलब है कि आने वाले समय में आपको एक सुख़ द्यात्रा का अनुभा होगा कबरिस्तान इसका मतलब है आपको धन लाप होगा साथ ही आपको समाज में मान सम्मान मिलेगा दुकान खाली दुकान का देखना बुरा माना जाता है इससे धनानी होती है जबकि भरी दुकान को देखना अच्छा माना जाता है इससे धन में फ्रद्धी होती है ढाग घर आपके काम में आपको उन्नती मिलेगी So friends हमने जाना कि इन किन किन चीजों की वज़े से हमारे जीवन पर क्या क्या प्रभाव पड़ता है अगर सपने में हम ये सभी चीज़े देखते हैं इन सप्के अलावा अगर हम धातु को सपने में देखते हैं तो उसका हमारे जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है यह भी जान लेते हैं गोल्ड का मिलना अगर सपने में आपको कोई गोल्ड दे रहा है मतलब आपकी शादी चल्दी हो सकती है तामबा सपने में तामब को देखने का मतलब है आपको अपने जीवन से जुड़ी कोई गोपनी वह रहसे में बात का पता चलने वाला है लोहा इसको अशुब माना जाता है इसका मतलब है कि आपका किसी दुरगटना से सामना होने वाला है किसी वाहन का सपने में दिखना ट्रेन इसका मतलब है कि आपको किसी कश्टकारी यात्रा का सामना करना पड़ेगा विमान इसका मतलब है कि आपकी किसमत जल्द ही बदलने वाली है और आपका अच्छा समय आने वाला है साइकल, सपने में साइकल को चलाना, आपके सारे कारे सिद्ध होने वाले है जहाज, किसी लंबी यात्रा के योग है, किसी व्यक्ति विशेश का सपने में दिखाई देने का क्या प्रभाव पड़ता है यह भी जान लेते हैं सपने में किसी बच्चे को देखने का मतलब है कि आप अपने आपको किसी काम के लिए परिपक्व नहीं समझते हैं या जो काम आप कर रहे हैं उसमें आपको और विक्सित वपरिपक्व होने की आवशकता है रोता बच्चा, सपने में अगर रोता बच्चा दिखाई दिता है, इसका मतलब है कि आपके जीवन में कोई निराशा आने वाली है, कोई बिमारी या कोई और बुरी खबर आ सकती है हस्ते हुए देखना अगर आप अपने आपको हस्ता हुआ देखते हैं इसका मतलब है कि आपका किसी से जल्द ही विवाद होने वाला है डॉक्टर इसका मतलब है आपको कोई रोग होने वाला है गेस्ट इसका मतलब है आपके घर कोई परिशानी आने वाली है डाकिया अगर सपने में आपको कोई पोस्टमेन आता हुआ दिखता है तो इसका मतलब है कि आपके घर कोई सुपशमाचार आने वाला है पुजारी आपको आगे भविश्य में उन्नती मिलने वाली है भिकारी इसका मतलब है आप यातरा कर सकते है विद्वा अगर आपको कोई विद्वा दिखाई देती है तो इसका मतलब है कि आपको कोई हानी होने वाली है लड़की जवान लड़की को देखना अच्छा संकेत है इसका मतलब है आपकी शादी जल्द ही होने वाली है सादू सन्याजी का दिखना इसका मतलब जल्द आपका अच्छा समय शुरू होने वाला है तपस्या करते हुए सादू का दिखना इसका मतलब है आपको दान करना चाहिए अन्य बाते जो हम सपनों में देखते हैं उससे क्या रिलेशन हो सकता है आपका यह भी जान लेते हैं धोका अपनों से धोका ये बहुत कौमन सपना है जो भावनात्मक रूप से हताश इंसान को जरूर देखाई देता है धोके का मतलब ये नहीं कि आपका पार्टनर गलत है बलकि ये है कि आप में आत्मसम्मान की कमी है आप अपने आप में गील्टी फिल करते हैं उड़ना, अपने आपको उड़ना देखने का मतलब है कि आप अपने आपको आजाद ऊपर देखते हैं। आप खुश वह अच्छा महसूस करते हैं, आप किसी की भी यात्रा में चासकते हैं। भगवान का दिखना इसका मतलब है आपको बहुत सारा पैसा मिलने वाला है कच्छुआ आपको सही समझ धैर्य की जरूरत है आपके जीवन में शांती की कमी है आपको जीवन में भागने की जगर कच्छुआ की तरह धीरे चलना होगा तूटे हुए शीशे का दिखना ये सपना एक बुरा संकेत है आपके जीवन में एक दुखत घटना घट सकती है किसी करीबी की मौत की खबर आ सकती है खुला दर्वाजा दिखना याने ओपन डूर इसका मतलब है कि जीवन में नई शुरुवात होने वाली है नए दोस्त बन सकते हैं भुकम्प का आना प्राक्रतिक आपदा भुकम्प में किसी का जूर नहीं है ये कभी भी और कहीं भी किसी पे भी आ सकती है इस तरह कि आपदा को अपने सपने में देखने का मतलब है कि आपकी संतान के जीवन में कोई परिशानी आने वाली है दीवार सपने में दीवार के देखने का मतलब आपका सम्मान बढ़ेगा काजल लगाना आपको शारीरिक कष्ट हो सकता है बंद दर्वाजा देखना भविश्य में आपको धनकी हानी होगी अपने आपको चश्मा लगाए हुए देखना इसका मतलब है आपका ग्यान बढ़ेगा गोबर इसका मतलब है आपके पशु के व्यपार में आपको लाब मेलेगा सपने में दिया कदिखना इसका भी मतलब है कि धनकी प्राप्ती होगी कैची इसका मतलब है आपके घर में किसी तरह का गलेश होने बाला है लाटी, आपको यश्की प्राप्ती होगी घुमते हुए देखना इसका मतलब है कोई अंजाय शत्रू आपको नुकसान पहुचाने की योजना बना रहा है पीछा करते हुए देखना सपने में किसी को अपने पीछे भागते हुए देखना इसका मतलब है आप अपने अंदर की किसी भावना से दूर भाग रहे हैं घप्रा रहे हैं जो लड़कियां ये सपना देखती हैं मतलब वो अपने आसपास असरक्षित महसूस करती है एक्जाम देते हुए देखना अपने आपको परिक्षा हॉल में परिक्षा देते हुए देखने का मतलब आपके जीवन में किसी तरह की कटनाई आने वाली है जो आपके लिए किसी परिक्षा से कम नहीं होगी अंगूटी पहनते हुए देखना, इसका मतलब आपको अच्छी सुन्दर पत्नी मिलेगी आम खाते हुए देखना, मतलब आपको जल्द ही धन की प्राप्ती होने वाली है हरी सबजी का देखना, इसका मतलब आपके जीवन में खुशियां आने वाली है जामुन इसका मतलब आपके जीवन की समस्या खप्तम होने वाली है नदी से पानी पीना सपने में कई बार हमने नदी से पानी पीते हुए भी देखा होगा इसका मतलब है कि आपके बॉस से आपको लाब मिलेगा रुई रुई का दिखने का मतलब है कि आपके शरी के रोग दूर होने का समय आ गया है चेक देना इसका मतलब है कि पूरवजो का धन आपको मिलने वाला है चाबुक जल्द ही आपका किसी से जगड़ा होने वाला है अंडे खाते हुए देखना, इसका मतलब आपको बेटे की प्राप्ती होगी बादाम खाना, इसका मतलब पैसे मिलने वाले हैं पुल में चलते हुए देखना, इसका मतलब है आपको अब जीवन में समाज के हित के लिए कार्य करने चाहिए हरी सबजी खाना, जीवन में प्रसनता आएगी, तर्बूस, दुश्मन बढ़ेंगे यहां मैंने आपको कुछ बाते बताई हैं जो आपके सपनों से जुड़ी हैं इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी बाते हैं जो आपके सपनों को अर्थप्रदान करती हैं आज हमने ऐसी बहुत सी इंट्रेस्टिंग बातें जानी जो शायद आपको भी न पता होगी कि सपनों में इनका हमारे दिखाई देने का क्या मतलब होता होगा अगर आज का यह वीडियो पसंद आया हो तो अपने दोस्तों में इसे जरूर शेयर करें साथी साथ इसे लाइक करना बिलकुल न भूले अगर आप इस आर्टिकल से जुड़ी हुई जानकारी को और हासिल करना चाहते हैं तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन